कभी कभी इतिहास ऐसा भी बनता है जो उनके फैंस हैं उनको थोड़ा खराब लगता है। जी हां, पहली बार आईपीएल इतिहास में ऐसा हुआ कि चेन्नई और मुंबई एक ही सीजन में प्लेऑफ की दौड़ तक नहीं पहुंच पाई। स्वागत है आपका ESPN cricket four T twenty time out Hindi में, और इस चर्चा पर हमारे साथ जुड़ेंगे PiyushChawla. पीयूष, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और एक ऐसा मुकाबला जहां पर शुरू से लग रहा था कि कहीं खेल खराब ना कर दे मुंबई, ऑलरेडी वो बाहर है, सामने चेन्नई है और चेन्नई भी बाहर हो गई पीयूष। यानी नौ आईपीएल खिताब जिन दो टीमों के नाम है, ये दोनों टीमें इस बार अंतिम चार में नहीं है।
नहीं देखिए अ, बिल्कुल जिस तरीके से बात की गई थी कि चेन्नई मैथमेटिकली जो थी अभी अंदर थी, पर उसे मैचेस जीतने थे, फिर दूसरी टीमों का वेट करना था, लेकिन आज वो यहाँ पे दौर खत्म कर दिया, वो फिर जो रास्ते थे वो बंद कर दिए मुंबई ने। और ऐसा होता है, मतलब इसीलिए cricket जो बोलते हैं ना कि अनिश्चितताओं का खेल है। दोनों टीमें अच्छी हैं, दोनों इतनी बड़ी टीमें हैं, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि दोनों टीमें नौवें और दसवें पायदान पे है, जैसा कभी देखने को नहीं मिला। लेकिन इसीलिए cricket जो है ना, वो उसकी जो सुंदरता है, जो खूबसूरती है, वो इन्हीं सब चीजों से है।
बिल्कुल पीयूष, और ये दोनों टीमों का हिस्सा आप भी रह चुके हैं, मुंबई का भी रह चुके हैं, चेन्नई का भी रह चुके हैं, लेकिन हम अब बात करेंगे इस मुकाबले की, जिससे चीज की बात आपने कही कि ऐसा हुआ और फाइनली वो बाहर हुए कागज के ऊपर में, पर क्या ये स्क्रिप्ट डेनियल सैम्स ने पहले ओवर में ही लिख डाली जब कॉनवे और मोइन अली को उन्होंने आउट किया और पावर प्ले खत्म होते होते तक आधी टीम पवेलियन वापस?
देखिए ऐसा होता है जब आप पावर प्ले में पांच विकेट खो दें तीस पैंतीस रन के अंदर, तो फिर वहां से कमबैक करना ना बहुत मुश्किल हो जाता है। और ऐसा ही यहाँ देखने के लिए मिला कि टीम पूरे ओवर भी नहीं खेल पाई, सत्तानवे रनों पे ढेर हो गई। तो बिल्कुल जिस तरीके से ओपनिंग स्पेल डाला या डैनियल सैम्स ने, वहां पे कई तरीके से उसने रास्ते खोल दिए मुंबई इंडियंस के लिए और कई तरीके से रास्ते बंद कर दिए चेन्नई के लिए।
पीयूष, दूसरी तरफ जो एक सवालों के घेरे में एक चीज रही वो ये रही कि डेविन कॉनवे शायद अगर डीआरएस उस वक्त अवेलेबल रहता तो वो नॉट आउट हो जाते। तो क्या इस तरीके की चीजों में खासतौर से आज की cricket अगर देखें पीयूष, तो विदाउट डीआरएस बहुत मुश्किल हो जाता और आज हमने वो देखा। तो क्या आगे आने वाले वक्त में अगर किसी भी कारणवश डीआरएस अवेलेबल नहीं रहता है, चाहे वो तकनीकी या लाइट इशू या पावर फेलियर व्हाटएवर, तो क्या वहां पर मैच को डिले किया जा सकता है?
देखिए जो अंपायर होता है, डीआरएस तो अभी पिछले कुछ सालों से शुरू हुआ है, उससे पहले तो जो अंपायर का निर्णय होता था वही मान्य होता था। तो अभी यहाँ पे अगर डीआरएस नहीं था और यहाँ पे ऐसा ना दूसरी तरफ भी हो सकता था कि अभी मान लीजिए प्लम आउट होता और यहाँ पे अंपायर नॉट आउट देते तो डीआरएस उपलब्ध नहीं था। तो ये मशीन है, मशीन कभी-कभी खराब हो जाती है। समय ऐसे खराब हुई कि वहां पे वो थोड़ा एक बड़ा डिसीजन हुआ, तो इसमें आप कुछ नहीं कर सकते हैं। तो क्योंकि वहां पे जो अंपायर है, अंपायर से भी गलती हुई क्योंकि वो विकेट एलबीडब्ल्यू ऐसा लग रहा था कि बॉल शायद मिस कर जाती, लेकिन अब जो हो गया आप उसमें कुछ नहीं कर सकते, गलती किसी से भी हो सकती है और इतना बड़ा टूर्नामेंट है, सही बात है, इतने सालों से हमने कभी ऐसा कुछ देखा नहीं है। अगर एक आध बार कभी मशीन है खराब हो जाती है तो उसमें आप कुछ कर नहीं सकते, और वो मशीन भी ज्यादा देर के लिए नहीं खराब थी, मुश्किल से 10 मिनट के लिए खराब थी और वो 10 मिनट में काफी कुछ बदल गया।
बिल्कुल, 1.4 ओवर तब तक डीआरएस नहीं था और उसके बाद फिर डीआरएस अवेलेबल था। पर सिर्फ डैनियल सैम्स की अगर हम तारीफ करें तो थोड़ी सी नाइंसाफी हो जाएगी दूसरे गेंदबाजों के लिए पीयूष, क्योंकि आप देखिए रैली मेरेडिथ ने क्या लाजवाब गेंदबाजी की, जसप्रीत बुमराह एक बार फिर जबरदस्त आग उगल रहे थे अपनी गेंदबाजी से, दो विकेट कार्तिकेय भी निकालते हैं, यानी एक ओवरऑल गेंदबाजी एफर्ट देखने को मिला।
देखिए, जिस तरीके से डैनियल सैम्स ने और जसप्रीत बुमराह ने शुरुआत करी ना, तो पहले ही उन्होंने बहुत बैकफुट पे धकेल दिया था सीएसके को। उसके बाद जो आने वाले गेंदबाज होते हैं उनके लिए चीजें आसान हो जाती है, क्योंकि आपको पता है बल्लेबाज वहां पे ओवर खेलने को देख रहा है, बड़े शॉट लगाने को नहीं देख रहा, तो बॉल वहां पे मूव हो रही थी, जिस तरीके से स्विंग प्राप्त हो रहा था, तो उसका भरपूर फायदा उठाया यहाँ पे मेरेडिथ ने भी और अच्छी गेंदबाजी करी, जिस तरीके से उसने बल्लेबाजों को आउट भी किया। और देखा जाए फिर बात की जाए कार्तिकेय की, तो वहां पे फिर उसको कहते हैं कि लूटने में, लूटने में भी बाकी बल्लेबाज गए, वो सिमरजीत तब तक तो फिर बहुत देर हो चुकी थी।
जी, देर बहुत हो चुकी थी और इतने कम रन, यानी 100 रन भी जब आप बोर्ड पे नहीं बनाते हैं तो जाहिर तौर पर सामने वाली टीम एक अलग मनोबल के साथ आती है। पर पीयूष, तारीफ करनी होगी मुकेश चौधरी की, रन कम थे लेकिन उसके बाद भी उन्होंने जज्बा दिखाया, तीन विकेट निकाले, पहली ओवर में IshanKishan को चलता किया, एक उम्मीद की किरण चेन्नई के लिए जरूर जगाई।
देखिए, जो जब सत्तानवे रन बनते हैं तो हम लोग को लगता है कि हाँ मैच काफी हद तक हाथ से जा, जा चुका है, लेकिन हमने cricket में अद्भुत चीजें होती देखी हैं। और जिस तरीके से आज 33 रन पे 4 आउट हो गए थे, तो वहां पे कि लग रहा था कि गेम हाथ से जा सकता है, अगर वहां 2 विकेट और जाते तो गेम हाथ से जा भी सकता था। लेकिन वहां पे तारीफ करनी होगी तिलक वर्मा की, जिस तरीके से उन्होंने सूझबूझ भरी बल्लेबाजी करी और साथ दिया ऋतिक शौकीन ने भी।
पीयूष, बिल्कुल आपने उस बल्लेबाज की बात की जिसका जिक्र मैं करने ही वाला था। इस पूरे सीजन की, सिर्फ इस मैच की बात हम ना करें, अगर पूरा सीजन देखें तो गजब की मैच्योरिटी दिखाई है तिलक वर्मा ने और उनके पास वो तमाम गियर मौजूद हैं, जरूरत पड़ने पर वो तेज बल्लेबाजी भी करते हैं और आज जब जरूरत थी टिक कर खेलने की तो वो टिक कर खेले भी। क्या ये फ्यूचर स्टार साबित हो सकते हैं?
बिल्कुल, ये फ्यूचर स्टार ही हैं, क्योंकि इनको जो एक गेम सेंस हम बात करते हैं ना, इनको गेम सेंस इनका बहुत अच्छा है। और अभी आप लोगों ने तो इन्हें सिर्फ आईपीएल में देखा है, मैंने इन्हें डोमेस्टिक cricket में भी बहुत देखा है। इनफैक्ट हमने जब हैदराबाद गुजरात के अगेंस्ट हमारे सामने खेली थी, मैंने इन्हें वहां भी देखा था, इन्होंने 75 रन की एक शानदार पारी खेली थी उस मैच में। तो वहां से आपको समझ आ जाता है कि एक प्लेयर का क्लास क्या है। और हमने देखा है कि जब तेज रनों की जरूरत होती है तो अच्छे से खेलते हैं, तेजी से खेलते हैं।
आज वहां पे तेज रनों की जरूरत नहीं थी, वहां पे आज संभल के खेलना था, विकेट बचाने थे, तो वहां एक साझेदारी लगानी थी, तो उन्होंने वहां पे वो जिम्मेदारी ली और जिस तरीके से वो मैच को आखिरी तक लेके गए, बहुत ही जबरदस्त बल्लेबाजी करी इन्होंने।
चलिए पीयूष, थोड़ा सा पीछे चलते हैं और बात अब करते हैं कैप्टन कूल महेंद्र सिंह धोनी की, जिन्होंने खूंटा अकेले गाड़े रखा और शायद यही वजह थी कि चेन्नई अपने सबसे कम स्कोर उन्यासी उसको पार कर पाने में कामयाब हुई। 36 नाबाद रन, 33 गेंद, साथ नहीं मिल पाया धोनी को किसी का।
देखिए, एक छोर उन्होंने संभाल के रखा, लेकिन दूसरे छोर से लगातार अंतराल पर विकेट गिरते रहे। अगर आप इसे देखें कि पूरे ओवर भी नहीं खेल पाई थी यहाँ पे चेन्नई की टीम, अगर चेन्नई ने पूरे ओवर खेले होते और 25 अधिक रन बनाए होते तो ये मैच का परिणाम और कुछ भी हो सकता था, क्योंकि सत्तानवे रन में जब गेम इस तरीके से बन गया तो यही अगर आप सोचे कि 130 रन होते और उसका मादा रखते हैं धोनी भाई, लेकिन साथ नहीं मिला और कोई साथ में बल्लेबाज टिक के खेल भी नहीं पाया। और यही होता है तजुर्बा, जब वहां पे पिच मुश्किल थी, एक छोर संभाल के बल्लेबाजी करनी थी, तो वहां वो आए, उन्होंने दिखाया कि किस तरीके से आप एक छोर संभाल सकते हैं। जरूरत पे उन्होंने बड़े शॉट भी लगाए, लेकिन जो अच्छी गेंदें थी उनका सम्मान भी किया।
आपने बोला पीयूष कि कुछ और रन हो जाते, 20-25 रन और, तो क्या वो जो रन आउट हुए, जो रन लेने के लिए दौड़े थे, वहां अगर नहीं दौड़ते तो शायद कुछ तस्वीर अलग हो सकती थी?
देखिए, शायद इफ एंड बट तो फिर काफी कुछ होता रहता है, क्योंकि वहां भी वो देखा जाए तो एक गेंद बची थी तो उनका सिंगल लेना भी जरूरी था, बॉल नहीं लगी बैट में तो सिंगल लेने भागे। हो सकता है कि अगर सिंगल नहीं लेते वहां अगले ओवर में वो पहली गेंद पे बल्लेबाज आउट हो जाता। तो जब मैच हो जाता तो अगर हाँ या ना फिर बहुत चीजें होती हैं।
चलिए पीयूष, बिल्कुल नजर सबकी रहेगी, एक बार फिर आपसे जरूर होगी मुलाकात। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए पीयूष, और आपका भी शुक्रिया। ESPN cricket four T twenty time out Hindi में इतना ही, एक बार फिर जल्द होगी मुलाकात।